स्वागत है आप सभी का jyotish urja में। देखिए, दिवाली आने वाली है और दिवाली के लिए हम सब लोग इंतज़ार कर रहे थे बहुत देर से कि दिवाली कब आएगी और कब हम अपने जीवन में खुशियाँ लेकर आ पाएंगे। खुशियों को लाने के लिए दिवाली के अवसर पर क्या ऐसा किया जा सकता है? हर कोई धन की समस्याओं से ग्रस्त है। इस समय पर धन जो है वो हर किसी व्यक्ति को चाहिए। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए हर कोई व्यक्ति उत्सुक रहता है, आतुर रहता है। तो यहाँ पर वृषभ राशि के लिए माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत जल्दी से आप इन उपायों को कर लीजिए। दिवाली के शुभ अवसर पर इसे चूकना नहीं है, इसे ज़रूर करना है आपने। ऐसा करने से आपकी धन संबंधी जो भी समस्याएं हैं सभी समस्याएं दूर होंगी। प्रॉब्लम्स कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, सब इन उपायों से ज़रूर दूर होंगे। कहीं ना कहीं आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न ज़रूर होंगी। देखिए, वृषभ लगन के लिए और वृषभ राशि के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि लक्ष्मी माँ उनकी आराध्य देव हैं, यानी कि आपके लगन के स्वामी हैं शुक्र, और शुक्र जो हैं वो माँ लक्ष्मी के ग्रह माने जाते हैं। इसलिए आप लोगों के लिए दिवाली का दिन और भी ज़्यादा शुभ फल लेकर आता है और और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इसलिए वृषभ राशि के जो भी लोग हैं, वृषभ लगन के जो भी लोग हैं, वो माँ लक्ष्मी की आराधना इस दिन बहुत अच्छे तरीके से करें, अपने मन से करें, श्रद्धा भाव के साथ करें। ऐसा अगर आप करते हैं तो पूरा साल शुक्र के अच्छे प्रभाव आपको मिलते हैं। और इसके साथ साथ अगर शुक्र के और भी अच्छे प्रभाव आप पाना चाहते हैं तो उपाय के तौर पर आप गाय की सेवा ज़रूर करें। और इसके साथ साथ आपकी कारक वस्तु है, यानी कि शुक्र की कारक वस्तु गाय है, तो ऐसे में आप दिवाली के दिन क्या करें, गाय का घी ले लें। गाय के घी से दो दीपक जलाएं। इन दो दीपक को आप जलाकर किसी एकांत स्थान पर अपनी मनोकामना बोलते हुए रखाएं। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आप अपनी कोई भी कामना बोल सकते हैं। धन प्राप्ति चाहते हैं, धन की समस्याओं को दूर करना चाहते हैं, या किसी भी प्रकार की आप अपनी मनोकामना पूरी करना चाहते हैं, उन दीपक को जलाकर उनके आगे अपनी मनोकामना बोलें और किसी एकांत स्थान पर उनको रखाएं। एक बात का ध्यान रखें, दीपक जो है वो मिट्टी के होने चाहिए और गाय के घी से ही जले होने चाहिए। इन दो चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपकी मनोकामना ज़रूर पूर्ण होगी। अब बात करते हैं अगले उपाय की। अगला जो उपाय है वो भी बहुत अच्छा उपाय है, आप इसे करके देखिएगा। आप दिवाली के दिन सुबह अपने नहा धोकर निर्वित हो जाएं और उसके बाद आप मार्केट जाकर दो कमल के फूल लेकर आएं। दो कमल के फूल आप खिले हुए लेकर आएं, या कई बार ऐसा होता है कि कमल के फूल खिले हुए नहीं मिलते, परंतु उसको अगर आप हाथ से खोलते हैं तो वो पूर्ण रूप से खिल जाते हैं। इनको आप अपने पूजा स्थल में स्थापित करें। माँ लक्ष्मी की आप आराधना करें, पूजा करें स्थिर लगन में। इस बात का ध्यान रखें, स्थिर लगन में आपने माँ लक्ष्मी की पूजा करनी है। आप शुभ मुहूर्त में भी माँ लक्ष्मी की पूजा कर सकते हैं। इन दो कमल के फूलों को आप माँ को अर्पित करें और इसके बाद जब आप पूजा अपनी ख़त्म कर लें उसके बाद आपको इन दो कमल के फूलों को अपने घर में स्थापित करके रखना है। इन्हें आपने तैराना नहीं है, पानी में नहीं डालना। जैसे आप पूजा की बाकी सामग्री हम पानी में डाल देते हैं, तो इनको आपने पानी में नहीं डालना, इनको आपने संभाल कर अपने घर में रखना है। पूजा स्थल में भी रख सकते हैं, आप अपनी तिजोरी में भी रख सकते हैं, जहाँ भी आप पैसे रखते हैं वहाँ पर भी रख सकते हैं। और इनको आपने जब पूजा स्थल में रखना है, उसके बाद आपने एक और काम करना है, आपने कमल गट्टे की एक माला लेनी है और इसको इस माला से इस मंत्र का जप करना है जो यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ। इस मंत्र का जप आप 108 बार करें। ऐसा करने से ये कमल के फूल जो हैं वो अभिमंत्रित माने जाएंगे और आपके लिए जब आप इन्हें अपनी तिजोरी में रखेंगे, ये विग्रह स्थापित हो जाएगा माँ लक्ष्मी को आमंत्रित करने के लिए। ये जो मंत्र आप देख रहे हैं, इस मंत्र का आपने जप करना है। इस मंत्र को आप इस प्रकार से जप सकते हैं, ओम ए क्लीं श्री। तो इस मंत्र का आपने 108 बार जप करना है। ऐसा करने से आप लोगों के लिए माँ लक्ष्मी का आमंत्रण स्वीकृत माना जाएगा। माँ लक्ष्मी आपके घर में आएंगी और सदा के लिए वास भी करेंगी। देखिए, आप इस मंत्र को 1008 बार भी जप सकते हैं। आपकी अपनी श्रद्धा है कि आपने इसे कितनी बार जप करना है, परंतु 108 बार तो इसका जप ज़रूर करें, इससे कम ना करें। एक माला जप करना तो बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आप 1008 बार भी इसे जप सकते हैं। बाकी आपकी अपनी श्रद्धा है, आपकी अपनी कैपेसिटी है कि आप कितनी देर बैठ सकते हैं और कितनी देर जप कर सकते हैं। तो इस प्रकार से वृषभ राशि के लोगों को ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। छोटा सा उपाय है, कोई बड़ा तामझाम नहीं है। आप लोग बड़े आराम के साथ माँ लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित कर सकते हैं। आप लोगों की स्वामी देवी है माँ लक्ष्मी, आप लोगों की अधिष्ठात्री देवी है माँ लक्ष्मी, तो उन्हें रुष्ट मत कीजिए, उन्हें आप ज़रूर खुश करके रखें, मना कर रखें। अगर आप ऐसा करेंगे तो पूरा साल के लिए शुक्र के अच्छे प्रभाव आपको मिलेंगे और इसके साथ साथ लक्ष्मी माँ आपके घर में सदा के लिए स्थायी निवास करेंगी। आपके घर से कभी वो बाहर नहीं जाएंगी अगर आप इस प्रकार से माँ को प्रसन्न करने की कोशिश करते हैं। करके देखिए, बहुत ही अच्छा है, आपको बहुत अच्छा लगेगा इसे करके।